Hello everyone, welcome to FiSC Capital. आज मैं बात करूंगा CFA के Code of Ethics and Standard of Professional Conduct की। ये वैसे तो CFA institute या जो CFA के एग्ज़ाम देते हैं उनके लिए एक टॉपिक है, बट अगर आप फाइनेंशियल मार्केट में बिजनेस करते हैं या फाइनेंशियल मार्केट से जुड़े हुए हैं एज एन इन्वेस्टर और आप कुछ फाइनेंशियल मार्केट के इंटरमीडियरी की सर्विसेज ले रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी एक रीडिंग हो सकती है। CFA Code of Ethics होते क्या है, स्टैंडर्ड ऑफ प्रोफेशनल कंडक्ट होते क्या है, उसके बारे में बात करेंगे। फिर उनको थोड़ा डिटेल में समझाएंगे कि सारे Code of Ethics क्या क्या है और सारे स्टैंडर्ड्स क्या क्या है। कहीं ना कहीं आप अगर कभी भी मार्केट के अंदर देखेंगे तो इंटरनेशनली, ग्लोबली इसी तरह के Ethics और प्रिंसिपल्स की बात हमेशा की जाती है हर एवेन्यू में जब भी हम Stock Market से जुड़े हो, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो, डायरेक्ट Investment हो Stock Market में, ब्रोकरेज फर्म्स हो, पीएमएस हो, ये सब के लिए कोई ना कोई Ethics और प्रिंसिपल्स बना है। इवन सबसे पहले बात करें Code of Ethics की, तो जो CFA institute का Code of Ethics and Standard of Professional Conduct है, ये बेसिकली जो वैल्यूज़ है CFA institute की या उनके लिए काफ़ी एसेंशियल है। CFA institute basically चाहता है कि investment प्रोफेशन जो है वो ग्लोबली प्रमोट हो और उसके हाई स्टैंडर्ड ऑफ Ethics हो, क्योंकि इसके अंदर लोगों का पैसा जुड़ा होता है, वो हमारे थ्रू इन्वेस्ट करते हैं कहीं ना कहीं। सो इसके लिए इसके अंदर बहुत हाई लेवल के वैल्यूज़ और Ethics होने चाहिए और उसी गोल से ये Ethics and conduct set किए गए हैं। जो भी अगर कोई व्यक्ति CFA की एग्ज़ाम देता है या CFA का एक डेजिग्नेशन उसके पास हो गया, एग्ज़ाम क्लियर करके मेंबर बन गया, CFA चार्टर मिल गया उसको, उन सबको ये Ethics और प्रिंसिपल फॉलो करना होते हैं। अगर वो इसमें कुछ वायोलेशन में पाए जाते हैं तो उन पे एक डिसिप्लिनरी एक्शन हो सकता है, सैंक्शंस हो सकते हैं, उनका CFA चार्टर भी हट सकता है। सिमिलरली दूसरे मार्केट्स की भी बात करें तो वहाँ भी आप देखोगे कि इस तरह के Ethics जो कंपनीज फॉलो नहीं करती उन पर पेनल्टी लगती है या उन पे लाइसेंस भी कई बार रद्द हो जाते हैं। जैसे मैं सेबी का Registered Research Analyst हूँ, तो अगर मैं अपने जो कोड्स है, जो गाइडलाइंस है सेबी के, अगर मैं वो फॉलो नहीं करता तो मुझ पर भी बैन लग सकता है या मुझे पेनल्टी पे करना हो सकती है। तो Code of Ethics की बात करें तो टोटल यहाँ पर सिक्स Code of Ethics होते हैं। सबसे पहला होता है कि act with integrity, competence, diligence, respect and in an ethical manner with the public, clients, prospective clients, employers, employees, colleagues and other participants in global capital market. So सबसे पहला जो एथिक है उसके अंदर कहा गया है कि आपको एक integrity के साथ, कंपिटेंस के साथ, डिलीजेंस के साथ और रिस्पेक्ट के साथ एक ethical मैनर में डील करना है, चाहे वो पब्लिक हो, एक ऐसा व्यक्ति जिससे आपका कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं, या फिर वो आपका क्लाइंट हो, या फिर वो आपका प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट हो जो कल को आपका क्लाइंट बन सकता है, या फिर आपका एम्प्लॉयर हो, या आपके अंडर कोई एम्प्लॉय काम कर रहा हो, या आपके कॉलीग्स हो। और इसके अलावा और भी कोई अगर पार्टिसिपेंट जो इस लिस्ट में नहीं आया है अभी तक, वो भी जो ग्लोबल कैपिटल मार्केट से जुड़ा, उन सब से आपको integrity के साथ काम करना है, एक कंपिटेंस के साथ काम करना है। मतलब ऐसा नहीं कि आप थोड़ा लीवे दे दो किसी को कि ये छोटा क्लाइंट है, नोटिस पीरियड पे चला गया तो लेस कंपिटेंस से काम करने लग गया, रिस्पेक्ट नहीं दी किसी को। ये सारी चीज़ें इसके अंदर बताई गई कि आप ऐसा ना करें, इन सारे एक्ट्स को फॉलो करें। सेकेंड होता है place the integrity of investment profession and interest of clients above own personal interest. तो कुल मिला के इसमें कहा गया है कि जैसे मान लीजिए क्या होता है सिक्योरिटीज़ मार्केट में कि आपको सबसे सिंपल एग्जांपल है कि आपको अगर कोई शेयर अच्छा मिल गया तो इसमें investment professionalism आप में होना चाहिए कि एक तो आप गलत तरह से कोई शेयर आइडेंटिफाई नहीं कर रहे हो, तो investment प्रोफेशन की जो integrity वो आपके ऊपर रखे, कोई लाछन उस पर ना लगे सबसे पहले। और दूसरा क्लाइंट का इंटरेस्ट पहले रखे कि आपको अच्छी चीज़ मिल रही है बट कोई आपको पैसे दे रहा है उस शेयर को खरीदने के लिए, तो आपको पहले उसे वो शेयर बताना है, फिर आपको वो शेयर खरीदना है। Third thing is use reasonable care and exercise independent professional judgment when conducting investment analysis, making investment recommendation, taking investment actions and engaging in other professional activities. So basically इसमें यह कहा गया है कि आप कोई से भी stock market related, investment related जो आपकी प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ है उनमें आप काम करें, चाहे शेयर सिलेक्ट करना है, शेयर परचेस कराना है, सेल कराना है। तो आप अगर बड़े अगर किसी पोस्ट पे है तो कई बार होता है कि आप पे कंपनीज एक तरह से आपको मोटिवेट करती है कि आप हमारा शेयर बिकवाइए या उसको प्रमोट कीजिए, हमारी कंपनी के बारे में अच्छी रिपोर्ट लिखी है। सो वो सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि आप एक रीजनेबल केयर के साथ ये सारी चीज़ें करें। कहीं कोई आपको मान लीजिए एक ऑफ़र दे देता है कि आप आइए हमारी कंपनी को अपनी रिसर्च कवरेज में लिखिए, बट उसके लिए पहले आपको हम एक फ्री ट्रिप दे रहे हैं, हमारी सारी फैसिलिटीज़ घुमाएंगे, आपको हमारे प्राइवेट जेट में घुमाएंगे। तो कुल मिला के एक तरह से इतना अच्छा ट्रीटमेंट अगर आप देख रहे हो तो आपको ये हो सकता है एक बायस आ जाए कंपनी के प्रति कि इतने अच्छे लोगों के लिए मैं ख़राब रिपोर्ट कैसे लिखूँ। तो ये भी एक मतलब कई इसको डिटेल में भी कंडक्ट्स में बताया गया है कैसे आप कितना खर्चा है, कितने के गिफ्ट से आप पैसे ले सकते हैं, कितने के टिकट्स आप ले सकते हैं, ताकि आप पे ही नेगेटिव बायसेस ना आए। फोर्थ पॉइंट है practice and encourage other to practice in a professional and ethical manner that reflects credit on themselves and the profession. So simply इसका मतलब ये है कि आपको न सिर्फ अपनी प्रैक्टिस को बहुत प्रोफेशनल बनाना है और एथिकल बनाना है, बल्कि दूसरों को भी जो आपके साथ काम कर रहे हैं या आपके कॉम्पिटिटर या कलीग भी है तो उनको भी इस तरह से एनकरेज करना है कि वो भी एथिकल मैनर में काम करे और उससे पूरा प्रोफेशन एक आगे बढ़े। क्योंकि क्या होता है, देखिए एक डॉक्टरी का प्रोफेशन आप देखिए, डॉक्टर्स का प्रोफेशन आप लेंगे और आप कहीं लॉयर्स का प्रोफेशन लेंगे या किसी तीसरे प्रोफेशन को लेंगे जो बहुत ही कम फेमस है, तो उसका एक रीज़न है कि हर एक डॉक्टर अपने आप को एक तरह से प्रेजेंट करता है, हर एक लॉयर अपने आप को एक तरह से प्रेजेंट करता है, सी एस अपने तरह से प्रेजेंट करते हैं, जिससे लोगों को काफ़ी professionalism उन industry में दिखता है। सो सेम चीज़ हमें investment industry में भी रखनी चाहिए ताकि हमारा एक वर्ड बने, हमारी एक पोजीशन बने और वो professional अपने आप में थ्रीव हो।
फिफ्थ पॉइंट इसमें बताया गया है promote the integrity and viability of global markets for the ultimate benefit of society. मतलब इसमें यह कहा गया है कि देखिए, अगर मार्केट में integrity अच्छी रहेगी तो सोसाइटी में काफ़ी बेनिफिट होगा, क्योंकि Stock Market अगर ईमानदार रहेगा तो हर आदमी का ट्रस्ट उस चीज़ पे बनेगा, उसमें पैसा लगाने के लिए लोग आगे से आगे उत्सुक होंगे और ओवरऑल ग्लोबल मार्केट या हम कहें Capital Markets बेटर करेंगे, जिससे कंपनीज भी आएगी नई नई आईपीओ लेके, क्योंकि उनको भी दिख रहा है कि हाँ एथिकली हम एक अच्छा पैसा इन्वेस्टर से लेके और अपनी कंपनी को आगे बढ़ा सकते हैं। इन्वेस्टर को भी दिख रहा है या अच्छी कंपनियां लिस्ट होती है और उनमें पैसा लगा के हम अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों के लिए हमें as an intermediary of capital market एक integrity और वायबिलिटी के अंदर काम करना है। Integrity मतलब ईमानदारी से और वायबिलिटी मतलब हर इंसान के पास एक्सेस हो उन चीज़ों का। ऐसा ना हो कि हम सिर्फ एक टॉप लेवल के अमीर लोगों पे ही सर्व कर रहे हैं, एच एन आईज़ पे, और रिटेल इन्वेस्टर हो गया, मिडिल मार्केट के जो लोग हो गए, उनको हम कुछ हेल्प नहीं कर रहे हैं। लास्ट पॉइंट जो Code of Ethics का आता है उसमें बोला जाता है maintain and improve their professional competence and strive to maintain and and improve. The last point जो है वो ये है, maintain and improve their professional competence and strive to maintain and improve the competence of other investment professionals. So इसका मतलब ये है कि आपको अपना professional competence मेंटेन रखना है। ऐसा नहीं कि आज आपने CFA कर लिया या आपने कोई लाइसेंस ले लिया सेबी से, एसीसी से, तो उसका मतलब है कि आप में professionalism पूरी तरह एक आ गया और उसके बाद अगर आप नहीं भी कुछ पढ़ेंगे, अपने आप को अपडेट नहीं रखेंगे इस प्रोफेशन के अंदर, तो भी काम चल जाएगा। ऐसा नहीं है। आपका जो कॉम्पिटेंस है, जो हाईली स्किल्ड आप हो, वो हमेशा कंटिन्यूड रहना चाहिए और इसे हमेशा आपको इम्प्रूव करने की तरफ देखना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज मैं मुझे काम है, आ, मुझे लाइसेंसेस चाहिए तो मैंने एक अच्छी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करके सारा नॉलेज ले लिया, सर्टिफिकेट ले लिया CFA का, उसके बाद मैं उस चीज़ को पढ़ ही नहीं रहा हूँ, उसको रिवाइज नहीं कर रहा हूँ, नई जो अपडेट्स है इंडस्ट्री में वो नहीं ले रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरा नॉलेज कहीं ना कहीं पुअर होता जा रहा है, वीक होता जा रहा है इस सब्जेक्ट में। सो ये सारे थे Code of Ethics फ्रेंड्स। आगे के वीडियोज़ में मैं आपको स्टैंडर्ड ऑफ प्रोफेशनल कंडक्ट के बारे में बताऊंगा CFA के। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। Thank you very much.